बाउजन समाज की हर ख़बर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेट काइट पीपोल्स वोईस और पैल आइकन दबाए एक ही बात सुनी थी और देखी थी कि आपदा की घड़ी में एक दूसरे के बैरी भी एक दूसरे को छती ने पहुचाते बार के समय जब बार का पानी बलता है तो किसी चक्तान पर किसी ब्रिक्ष पर किसी दिवाल पर चड़ के साप भी छुप जाता है चूहा भी छुप जा उसी पर बाज भी बैड़ जाता है उसी पर चिडिये भी बैड़ सी होती है उसी पर मनुष भी होता है कोई किसी को नहीं डस्ता ये पहली बार नया फार्मूला भारत में दिया गया कि आपदा को उसर बनाओ और आपदा को उसर बना दिया गया दिल्ली के तिहार जेल में बं छोटा राजन उनकी ब्यवस्ता होगी एम्स में उसी तिहार जेल से वो एम्स से आएंगे और अपना इलाज करा के सकुषल एम्स वापस लोड़ जाएंगे तिहार वापस लोड़ जाएंगे और शहाबुद्दीन शहाबुद्दीन को दीन देया लुपाधिया हस्पिटल भेजा जाएगा जहां वेंटीलेटर की सुविधा भी उन्हें नदी जा सके अभी आजम खाके जानके लाले पड़े हुए हैं लाया गया है उठा करके लखनव और ताना बाना जैसा बनाया जा रहा मुझे लगता अब जादर समय नहीं लगना है उनके लिए भी सारी योजराएं लगता है पहले से प्लान कर ली गई है लेकिन इस हकूमत से ब्यड़ी भी कोई हकूमत है और कोई हाकिम है इन पापों का हिसाब जो दुनिया में लोग अभी नहीं ले पा रहे है उसका हिसाब वो लेगा और ये जो पाप इस आपदा की घड़ी में अपने विरोधियों के लिए जो तमाम कठिनाईया पैदा करके उनके साथ उनके जीवन तक के समाप्त कर देने की साजिस करके और जो जन्ता के उपर हो रहे अत्याचार है जो आपदा के कारण अपनी कमिया है उसको छुपाने के लिए मूल मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए किस किस तरह की पागलपन की बात कही जा रही है जहां छुट्टा मवेशी रखे जाएंगे वहाँ थर्मामीटर रखा जाएगा कि उनका आक्सीजन ना पा जाए उनका स्वास्चेक किया जाए जहां इंसान मर रहा आक्सीजन के बगर उस इंसान को आक्सीजन मुहया हो उसको वेंटीलेटर की सुविधा दे दी जाए उस मरने वालों की सही संखिया तो कम से कम बता दी जाए कुछ नहीं इतनी बड़ी बेहिमानी तो साइद सृष्टी के रचैता ने भी कभी नहीं सोचा होगा कि ऐसे लोग मी बढ़ जाएंगे जो विपत्ति काल को अपने लिए आउसर बना लेंगे कि इस अउसर से अपने विरोधियों को उनका खात्मा करने के लिए खरियंत रचते हैं